गुट मॉनिंग तो अपना ब्रश तो अप तो मेरी दीदी के साथ ब्रश कर दीओ वैसे तो चलो मैं पटक से ब्रश कर ली तियों फ्रेश हो जाते हैं और फिर मिलते हैं ही गाइस तो अब बज रहे हैं नौ और मैं कर दीओ 11 बचे का व्लोग अपलोड तो बाहर ने चल रहा है इसलिए में बाहर आके बैठी हूं पेड़ों सीडियों के पास देखिए हमारे गर में बहुत अच्छे च्छे रोज लगे जब तक अपलोड है तो आपको दिखा देती हो रोज इस हमारे गर के यह देखिए हमारे गर के पेड़ और एक छोटा सा रोज यहां पर लगा हुआ इतना क्यूट लग रहा है और भी है उसके अलावा और भी है कि एदर सड्य इहलो वाइड कलर का फ्लावर है अगतिए यहां पर हो तीन लगे हो है और यहां पर फुर्च अपड़ ज़िए है तिशे कर 25 चोटत की अप्लोड मैं ये आगिए मेरा लुटी और चावल के पार्सल अज़ा बाहर तो मैं आगी हूं कि मेरा के लिए तो उन्हें मुझे पार्सल ले दिया तो ममी का पार्सल हुआ यह तू नको देते हैं हमारा पैकिंग ममी के लिए जो ऊडर किया है वह आ गया है तो ओधी सबक्तों के देख थो मैंने पचसी एक खूला और निकाला निकाला और निकल गया और फाइनलिल सारी आई ए जो मैंने मुमी के लिए ऑर्डर की है एक्छिली मेरे सिर्ज्टिर सब्सक्राइख सक works के लिए में मी रात के 8 बजे और देखे गाइस इतनी भीड थी वहाँ इतनी इतनी भीड कि मतलब जगा नहीं थी खड़े रहने के लिए फिर उसके बाद कैसे तो भी मम्मे ने वो कुछ जूस था तो वो लाया तो काफी अच्छा टेस्ट लगा तो यासरी आ रही थी लेकिन जैसे वहाँ उशे पूरी हालाती खराब हो गई ठीजनी गरदी है तो हम थोड़ा आगे कर चोड़ी जगा मिली जासे रेली स्टार्ट हो गई और काफी अच्छी रेली थी बहुत सारे ऐसे बना हुए थे द्रिश्ट बहुत अच्छा दगा देखके तो बहुत सारे एंजॉई कि हमने फिर आ गए हम लोग फाइनली हमारे घर काईस बहुत जा तो चलो मैं थोड़ा साखाना खा लेती हूँ अब तो था बहुत कुछ खाने के लिए लेकर में से पेट नहीं भरा तो हम काएंगे खाना अब मैं फ्रेश वो गई हूँ और बहुत जादा थाक्यों कि हम बहुत ज्यादा पैदल चले आज और जरस्याती मैं बहुत जादा थाक्यों मुझे कल जाना है कॉलेज के इवेंट में जहाँ आज़ चीप के समुख जाने वाले है तो मैं उसका व्लोग कल शूट करने वाली हूँ तो अब एक रिख्राल गुट नाइए पाई टेके